भारत को हम कृषि प्रधान देश कहते हैं और किसानों को अन्नदाता कहते हैं। तो हर बार ऐसा क्यों होता है कि उन्हें अपने हक के लिए प्रदर्शन करने होते हैं और धरना देना होता है? जी हाँ, आज मैं बात कर रहा हूँ किसानों के विरोध प्रदर्शन के बारे में कि आखिर क्यों वे दिल्ली में प्रदर्शन कर रहे हैं, कौन-कौन से किसान संगठन हैं जो प्रदर्शन कर रहे हैं और किसके खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। नमस्कार, मेरा नाम है अमरदीप और आप देख रहे हैं Vibes of India.
Before we continue, make sure to subscribe to our channel and hit the bell icon for notification.
तो पहले जानते हैं उन संगठनों के बारे में जो वहां प्रदर्शन कर रहे हैं और जिसके खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। तो गौतम बुद्ध नगर जिले में वर्तमान में चार विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं। जय जवान जय किसान संगठन का विरोध अंसल बिल्डर्स के खिलाफ, ऑल इंडिया किसान सभा का ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण के खिलाफ, भारतीय किसान परिषद का सेक्टर 24 में नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन यानी एनटीपीसी मुख्यालय में और सेक्टर 6 में नोएडा प्राधिकरण के खिलाफ धरना दे रहे हैं। अब जानते हैं कि इसकी शुरुआत कहां और कैसे हुई। तो इन सभी संगठनों ने बुधवार को ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण कार्यालय में एक महापंचायत बुलाई थी, जहां समयबद्ध तरीके से उनके मुद्दों के समाधान की मांग को लेकर गुरुवार को संसद तक का मार्च करने का फैसला लिया गया था। अब जानते हैं कि इनकी मांगे क्या-क्या हैं। किसानों की दो प्रमुख मांगे हैं। पहली, विभिन्न विकास परियोजनाओं के लिए प्राधिकरणों द्वारा ली गई उनकी भूमि के मुआवजे के रूप में वे विकसित भूमि पर, मतलब जो वहां पे जो विकास हुआ है उस भूमि पर अपने परिवारों के लिए 10% आवासीय भूखंड की मांग करते हैं। किसानों का तर्क है कि उनकी अधिकांश भूमि अधिग्रहण कर लेने के बाद वे भूमिहीन हो गए हैं, मतलब उनके पास अब रहने के लिए जमीन नहीं है। वे सवाल करते हैं कि सरकार भले ही उनकी जमीन को लेकर दावा कर रही है कि उन वहां पर विकास होगा, लेकिन उनके परिवार और आने वाली पीढ़ियां कैसे पलेंगी। आपको बता दें कि वर्तमान में नोएडा प्राधिकरण किसानों को कुल अधिग्रहित भूमि का 5% हिस्सा देता है, जिसे उन्होंने अपर्याप्त बताया है। ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण उन्हें विकसित भूखंड का 6% हिस्सा देता है और वहीं यमुना प्राधिकरण उन्हें भूमि अधिग्रहण मुआवजे के रूप में 7% हिस्सा देता है। इसके अलावा किसान अतिरिक्त मौद्रिक मुआवजे की मांग कर रहे हैं। विभिन्न परियोजनाओं के लिए जब उनकी भूमि का अधिग्रहण किया गया था, तब उस समय के बाजार दरों के आधार पर राशि दी गई थी। किसानों का आरोप है कि उनकी जमीन कई साल पहले सस्ते दाम पर ली गई थी और अब भी इसका खामियाजा भुगत रहे हैं। पिछले कई महीनों से किसान अपने परिवारों के लिए नौकरी और चिकित्सा सुविधाओं की मांग कर रहे हैं। प्राधिकरण के अधिकारियों ने कहा है कि वे किसान नेताओं के साथ जल्द भी बातचीत कर, करेंगे और अभी भी उनका बातचीत चालू है और जल्द ही एक सौहार्दपूर्ण समाधान निकाला जाएगा। तो सवाल ये उठता है कि अगर हम इन्हें अन्नदाता कहते हैं तो इनकी सुख सुविधाओं का ध्यान कौन रखेगा? क्यों धरना देने से पहले इनकी बात नहीं सुनी जाती? आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।